नमस्कार सभी को। तो मैं इस वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। पिछले लेक्चर में हमने देखा था शेप कमांड, शेप कमांड को यूज कैसे करते हैं और एक दो मैंने शेप कमांड आपको यूज़ करके सिखाया था। आज थोड़ा सा मैं डिटेल करूँगा जो शेप कमांड कहाँ पे ज़रूरत पड़ता है, इससे आपको याद रहेगा जब वो ऐसा सिचुएशन आपको आएगा, जब आप कभी word में कोई रिपोर्ट या कोई भी काम आप कर रहे होगे ऑफिस का या खुद के लिए या रिज्यूम बना रहे होगे तो उस टाइम आ सकता है। तो मैं इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट जो है वो करके बताऊंगा और उसका सिचुएशन बताऊंगा जो किस सिचुएशन में ये ज़रूरत होता है। तो सबसे पहला जो शेप में है हमारा ये है जिसको टेक्स्ट बॉक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Text box. इसमें क्या होता है, जैसे ही हम लेंगे और फर्स्ट कॉर्नर सेलेक्ट करना है, जहाँ पे हम सेलेक्ट करना चाहते हैं। सपोज मैं फर्स्ट कॉर्नर यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहता हूँ और फिर अपना लेफ़्ट क्लिक प्रेस करके ही रखूँगा, दबा के ही रखूँगा और उसको ड्रैग करूँगा, मतलब खींचूँगा और जहाँ जितना मुझे चाहिए उतना पे मैं छोड़ दूँगा। जैसे ही मैं छोड़ूंगा ऑटोमेटिक यहाँ पे आप देख रहे होगे कर्सर इसके अंदर आ गया। तो टेक्स्ट बॉक्स जो होता है इसीलिए होता है, जो कोई टेक्स्ट आपको कहीं भी ऐड करना हो तो एक बॉक्स ले लो और टेक्स्ट लिख लो। तो टेक्स्ट बॉक्स कमांड मतलब आपके word पेज पे कहीं भी टेक्स्ट अगर ऐड करना हो, कोई शेप नहीं देना हो, बस टेक्स्ट लिखना हो, तो आप टेक्स्ट बॉक्स यूज करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे हेडिंग देना चाहता हूँ, मैं हेडिंग दे देता हूँ, मान लो यहाँ पे मैं इसमें हेडिंग दे देता हूँ रिज्यूमे, ठीक है। और मैं इसको अपने इस फॉन्ट कमांड से, ये मैंने आपको सिखाया था, इससे मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और इससे अलाइन कर लेता हूँ, सेंटर कर लेता हूँ, इससे बोल्ड कर लेता हूँ, इससे अंडरलाइन कर लेता हूँ, ठीक। अब देखो, अब मैं इस टेक्स्ट को, अब जैसे मैंने बताया था, इस पर डबल क्लिक करने के बाद एक अलग रिबॉन खुलता है, यहाँ फॉर्मेट, ये पहले नहीं रहता है। जैसे मैं एस्केप, आपके कीबोर्ड में एस्केप बटन होता है जो दाहिने साइड पे सबसे ऊपर रहता है, तो एस्केप दबाने के बाद कोई भी कमांड जो एक्टिवेट है, अभी चालू है, वो हट जाता है। जैसे मैं अभी एस्केप दबाऊंगा तो ये हट जाएगा, हट गया। अब फिर से मुझे इसको एडिट करना है इस टेक्स्ट बॉक्स को, तो इस बॉक्स पे जाऊंगा और क्लिक करूंगा। जैसे क्लिक किया मैंने, यहाँ पे एक फॉर्मेट नाम से नया जुड़ के आ गया टूल और ये सारे खुल गए। ये मैंने बताया था पिछले लेक्चर में भी, लेकिन इसमें थोड़ा डिटेल से बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया था इसको फिल कर सकते हैं, कौन से कलर से इसको भरना चाहते हैं। जैसे मैं इसको इस कलर से भरना चाहता हूँ, मैंने भर दिया।
प्लस इसके आउटलाइन को मैं नो आउटलाइन या एक मोटा सा आउटलाइन रखना चाहता हूँ, ये आउटलाइन मैं रखना चाहता हूँ, ठीक है। तो इस टाइप से अपन टेक्स्ट बॉक्स को भी एडिट कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली टेक्स्ट बॉक्स को लोग लेते हैं कोई भी टेक्स्ट लिखने के लिए, ना कि इसको कलर और फिल करने के लिए, ठीक है। अब आगे मैं बात करता हूँ जो इम्पोर्टेंट है, इंसर्ट में आने के बाद शेप कमांड। अच्छा, ये जो शेप है, पिक्चर है, क्लिप आर्ट है, स्मार्ट आर्ट और चार्ट और स्क्रीनशॉट, ये सारे आते हैं illustration command. किसमें आते हैं? इलस्ट्रेशन। तो आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है, जो ms word में हम कोई भी शेप या कोई स्मार्ट आर्ट या कोई चार्ट या कोई पिक्चर किस कमांड से लेकर आते हैं, तो ऑप्शन में अगर illustration रहेगा और पेज रहेगा, लिंक या इस टेक्स्ट रहेगा, तो हमारा आंसर होगा illustration command, ठीक है। क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं। तो अभी हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पे, शेप कमांड। अब शेप में हम दूसरा ये नॉर्मल लाइन है, लाइन को क्या करते हैं, दो पॉइंट सेलेक्ट करना होता है, पहला पॉइंट और दूसरा अपने आप आ जाता है, ठीक है। अब इसको क्या है, सीधा रखना है, जैसे रखना है, इस लाइन पे कर्सर लेके जाना है, अपने माउस का लेफ्ट क्लिक प्रेस करके रखना है, जैसे जिस हिसाब से अलाइन करना है वैसे आप अलाइन इसको कर सकते हैं। अब इस लाइन को भी एडिट करने के लिए इस पर क्लिक करोगे तो एक नया फॉर्मेट खुल जाएगा। इसमें आप इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं इसके वेट को बढ़ाता हूँ, मोटाई को बढ़ाता हूँ, जैसे मैं मोटाई करता हूँ थ्री पॉइंट का मोटाई कर देता हूँ, ठीक है। फिर कलर मैं चेंज करके इसको रेड कर देता हूँ। तो देखो आप लाइन का भी ये चेंज हो गया। तो लाइन कमांड मेनली क्या रहता है, कभी भी आप कोई हेडिंग देते हो या टॉपिक देते हो या कोई भी चीज़ के बीच में पार्टीशन डालना हो तो लाइन का हम यूज़ करते हैं। जैसे दो फोटो हमने डाला, बीच में एक पार्टीशन डालना हो तो लाइन का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं एरो के। एरो बहुत इंपॉर्टेंट है। एरो को कहाँ यूज़ करते हैं, जैसे अपन कोई फ़ोटो बनाते हैं या फ़ोटो लाते हैं या कोई डायग्राम, जैसे मैं सपोज इसमें से ये फ़ोटो लेकर आया, अब मैं चाहता हूँ इसको स्पेसिफिकेशन देना है जो कौन क्या है। जैसे होता है ना बॉडी पार्ट में ये नोज है, ये ईयर है, ये आई है, सबका होता है। उसी टाइप से इस फोटो को अगर मुझे स्पेसिफाई करना हो तो एरो कमांड का यूज़ करके मैं कर सकता हूँ। जैसे एरो कमांड मैंने सेलेक्ट किया, एरो साइड को मैं इधर करूँगा और इस पूंछ साइड को इधर कर दूँगा। इसकी मोटाई थोड़ा सा मैं बढ़ा लूँगा यहाँ से, ठीक है। अब एक मैं अब क्या करूँगा, देखो इंसर्ट में जाके ये टेक्स्ट बॉक्स लूँगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे टेक्स्ट चाहिए। कर्सर यहाँ पे कभी नहीं आ सकता ऐसे नॉर्मली, लेकिन टेक्स्ट बॉक्स लेने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक टेक्स्ट कर्सर आ जाएगा। मैं इसको दे देता हूँ टिप, इसका टिप है, ठीक है।
ऐसे ही एरो कमांड का यूज़ किसी भी चीज़ को डिनोट करने के लिए आता है। अब इसी को मुझे और भी चाहिए तो आप एक काम काम कर सकते हो, इसको सेलेक्ट कर सकते हो, कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर सकते हो, फिर कर्सर को कहीं और क्लिक कर दो और फिर कंट्रोल we से पेस्ट करो, सेम टू सेम ऐसा बन के आ जाएगा और इसको दूसरे जगह आप यूज़ कर सकते हो। फिर मैं ऐसा इसमें भी करता हूँ, कंट्रोल सी, फिर एक क्लिक अलग बाहर में ताकि ये डीसेलेक्ट हो जाए, कंट्रोल we. तो इस टाइप से हम टेक्स्ट बॉक्स और एरो कमांड का यूज word में हम कर सकते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट अगर हम बना रहे हैं तो। तो आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। कोई भी डाउट आए तो प्लीज़ कमेंट में पूछिए। और ये कोर्स कंप्लीट है, basic computercourse जो है एकदम शुरुआती से लेके इसमें सारे कवर होंगे जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं। ये शेप मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में कवर कर लिया था। अब ये सर्कल का मैं थोड़ा सा बात कर लेता हूँ। सर्कल में कुछ नहीं करना है, सेम वैसे ही जैसे हमने वो बनाया था वैसे सर्कल भी बन जाएगा। तो आई होप शेप का जो मेन फीचर है, टेक्स्ट बॉक्स मुझे बताना था, एरो बताना था, रेक्टेंगल बता दिया था, बाकी और सारी चीज़ें जैसे जैसे आप काम करोगे ना वो आपको समझ में आने लगेगा जो यहाँ पे ये ज़रूरत है। जैसे ये, ये एरो जो है, एल्बो एरो बोलते हैं इसको। एल्बो एरो का प्रयोग हम वहाँ करेंगे जहाँ इस टाइप की सिचुएशन आएगी जहाँ अंदर जाके ऐसा ज़रूरत होगा। तो आप सिचुएशन के हिसाब से ये सारे कमांड सीख लोगे शेप के अंदर। जो इम्पोर्टेंट था मैंने बता दिया है। अब आगे हम आते हैं स्मार्ट आर्ट की ओर। स्मार्ट आर्ट होता क्या है, जैसे एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन, कोई भी चीज़ अच्छा दिखे, इसके लिए हम लोग स्मार्ट आर्ट का प्रयोग करते हैं अपने फाइल में। आप भी देखते होंगे फाइल में जैसे रहता है कोई भी चीज़, जैसे कोई लिस्ट है, स्मार्ट आर्ट को पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या होता है। जैसे कोई भी चीज़ अच्छा दिखने के लिए, जैसे मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, समझते हैं इसको। जैसे देखो मेरे पास कोई लिस्ट है वन टू थ्री, और इसमें मानो ए लिखा हुआ है, इसमें बी लिखा हुआ है, इसमें सी लिखा हुआ है, तो ऐसे मैं किसी को लिस्ट दूंगा या मैं ऐसा करके कुछ बॉक्स बना दूं, इस टाइप से मैं बॉक्स बना दूं और इसमें ए बी सी लिखूं, तो क्या है ये ज़्यादा देखने में अच्छा लगेगा और अट्रैक्टिवली भी लगेगा। इसलिए लोग क्या करते हैं, इसी को बोलते हैं स्मार्ट आर्ट। और ये नॉर्मल टेक्स्ट फॉर्म हो गया, ठीक है। तो यही चीज़ हम यहाँ से करते हैं। ये जो हमारा पेज लेआउट है, इंटर सॉरी इंसर्ट में स्मार्ट आर्ट है, स्मार्ट आर्ट से हम यही करते हैं, ठीक है।
अब, अब स्मार्ट आर्ट को हम बारी बारी से समझेंगे इसमें क्या है। ये ऑल पे है, मतलब सारे टाइप के स्मार्ट आर्ट एक साथ आपको दिख रहे होंगे, लेकिन मैं बारी बारी से ये सारे जो है इसका यूज़ कहाँ कहाँ आता है और कैसे यूज़ करते हैं वो मैं समझाता हूँ। पहला है हमारा लिस्ट। लिस्ट जब हम करते हैं तो लिस्ट अलग-अलग टाइप के लिस्ट होते हैं। जैसे ये ब्लॉक लिस्ट है, बेसिक ब्लॉक लिस्ट बोलते हैं, एक सौ हेक्सागोनल लिस्ट है या पिक्चर कैप्शन लिस्ट है। तो मैं एक आपको बना के बताऊंगा और बाकी आप खुद से ट्राई करना जो कैसे बनता है। तो मैं नॉर्मली ये ब्लॉक बेसिक लिस्ट बताता हूँ और ये ज़रूरत कहाँ पे आती है। जैसे मैंने यहाँ ये सेलेक्ट किया तो यहाँ पे देखो प्रीव्यू दिख गया, इसको प्रीव्यू बोलते हैं, जो थोड़ा सा दिख जाता है पहले ही यूज होने से। यहाँ पे देखो तो ऐसा दिखेगा लिस्ट, ये ऐसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो आप अपने स्वेच्छा अनुसार किस टाइप से लिस्ट बनाना चाहते हो। जैसे मैं ये बेसिक ब्लॉक लेता हूँ, ओके करता हूँ, ये इतने सारे आ गए। अब मानो मुझे एक लिस्ट बनाना है ए का, बी का, सी का, डी का और ई का। मैंने लिस्ट बनाया। अब देखो जैसे ही ये एक्टिवेट है, ये कमांड अभी एक्टिवेट है, तो एक नया डिज़ाइन फॉर्मेट खुल गया है। जैसे पहले फॉर्मेट खुलता था, शेप में क्या खुलता था, फॉर्मेट, लेकिन स्मार्ट आर्ट में खुलता है डिज़ाइन। एक नया टैब खुलता है, नया, इसको टैब बोलते हैं, नया टैब खुलता है डिज़ाइन का। अभी डिज़ाइन में क्या-क्या हम कर सकते हैं, ये तो हमारा लेआउट हो गया जो हमने बेसिक ब्लॉक चुना था, इसमें अलग-अलग टाइप के लेआउट हो गए, ठीक है। तो मैं हमारा बेसिक ब्लॉक, अब इसका कलर चेंज कर सकते हैं। इसका चेंज कलर में जाएंगे तो आपको दिख जाएगा, आप ऐसा रखना चाहते हैं, ऐसा रखना चाहते हैं, ऐसा रखना चाहते हैं, कलरफुल रखना चाहते हैं या नॉर्मल रखना चाहते हैं। तो मैं इसको थोड़ा सा कलरफुल कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से चेंज कलर हो गया। अब चेंज कलर में भी कुछ इफेक्ट डालना हो, जैसे हमने पीछे देखा था टेक्स्ट हम लिखते थे और उस टेक्स्ट में इफेक्ट डालते थे, जैसे वो ग्लो कर रहा हो, जैसे इसमें थोड़ा सा ग्लो कर रहा है, लग रहा है थ्री डी शेप में है, इसमें थोड़ा और साइन कर रहा है, तो इसको बोलते हैं स्मार्ट आर्ट स्टाइल। जैसे हम टेक्स्ट में इफेक्ट डालते थे वैसे। तो तीन चीज़ हम देखें इसमें, लेआउट, कलर्स और स्टाइल। ये हमारा हो गया। इस टाइप से आप कोई भी लिस्ट बना सकते हैं। अब जब ये बन जाए तो आप कहीं भी क्लिक कर दे, ये हट जाएगा, फिर हमारा नेक्स्ट यहाँ से हम लिख सकते हैं। अगर फिर से इसमें कुछ एडिट करना हो तो इस पर जाके लेफ्ट क्लिक करना है, अगर नहीं हो तो डबल लेफ्ट क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा, देख रहे हैं। और इसमें आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला मैं बात करता हूँ, इंसर्ट में आते हैं और स्मार्ट आर्ट में लिस्ट हमने देख लिया, प्रोसेस। अब ये प्रोसेस को हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, जैसे कोई भी काम है, जो एक के बाद दूसरा काम होगा। जैसे आप पहली क्लास में रहते हो, उसके बाद दूसरी क्लास में जाते हो, फिर तीसरी क्लास में जाते हो। या जैसे आप नहाने जाते हो तो क्या करते हो, पहले थोड़ा सा पानी डालते हो, फिर साबुन लगाते हो, फिर पानी डालते हो। तो ऐसे ही कोई भी काम में एक प्रोसेस होता है। तो उस टाइप के काम को अगर हमारे रिपोर्ट में दिखाना हो तो हम ये प्रोसेस स्मार्ट आर्ट का यूज़ करते हैं। अब इसका यूज़ कैसे करते हैं हम देखते हैं। जैसे मैं नॉर्मली एक बेसिक ब्लॉक, इस बार मैं बेसिक ब्लॉक नहीं लेता हूँ, थोड़ा सा एडवांस ले लेता हूँ, नहीं तो आप लोग बोलेंगे हर बार सर तो बेसिक लेके निकल जाते हैं और हमें बोलते हैं एडवांस करो। इस बार मैं एडवांस लेके आपको बताता हूँ। जैसे एक ये प्रोसेस है जो कोई शुरू से होता है और लास्ट तक जाता है। जैसे हमारा यहाँ पे स्टार्ट देते हैं, स्टार्ट देते हैं, स्टार्ट होने के बाद ये हमारा रहता है ग्रो और ये हमारा फिनिश लाइन रहता है। जैसे कोई भी चीज़ में हम पहले स्टार्ट करते हैं, फिर ग्रो करते हैं, फिर उसको फिनिश करते हैं। तो इस टाइप से हम सेम इसको जो एडिट करने का जो प्रोसेस है, लेआउट तो ये रहेगा, चेंज कलर में आके आप कलर चेंज कर सकते हैं और स्टाइल में स्टाइल दे सकते हैं। तो प्रोसेस में आपने देख लिया जो कैसे आप एक प्रोसेस को भी इस टाइप से सजा सकते हैं और प्रोसेस कहाँ पे आता है ये मैंने आपको बता दिया। एक के बाद दूसरा काम होगा, वहाँ पे प्रोसेस वाला लिस्ट हम यूज़ करते हैं। नॉर्मल लिस्ट ऐसे भी रैंडम भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्रोसेस में पहला दूसरा एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर रहेगा, ठीक है। अब साइकिल, साइकिल टाइप के क्या होते हैं, अब साइकिल का प्रयोग कहाँ करते हैं मैं बताता हूँ। जैसे बेसिक साइकिल मैं इसमें लेता हूँ, और जैसे देखो आपने वाटर साइकिल पढ़ा पढ़ा होगा, जल चक्र हिंदी में पढ़ा होगा, कार्बन साइकिल पढ़ा होगा, नाइट्रोजन साइकिल पढ़ा होगा। तो साइकिल का मतलब होता है कोई भी चीज़ जीरो से शुरू होके पूरा काट के चक्कर और फिर जीरो पे आ जाए उसको। आगे मैं बात करता हूँ हायरार्की। हायरार्की का प्रयोग कहाँ करते हैं, जैसे आपको कभी फैमिली ट्री बनाना हो, जैसे दादा उसके बाद नीचे दो बेटा, उसका बेटा, उसके पोता, उसकी बेटी, ऐसा करके फैमिली चार्ट बनता है, फैमिली ट्री बोलते हैं उसको। उस टाइप का बनाना हो, या मान लो कोई कंपनी है उसमें सबसे सीनियर एचआर है, मैनेजर है, फिर उसका जूनियर मैनेजर है, फिर प्रोजेक्ट लीड है, या उसका एम्प्लॉय है। तो एक हायरार्की होता है ना, जैसे अपने प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री के नीचे अपना वित्त मंत्रालय है, वित्त मंत्रालय के नीचे होगा कोई मंत्रालय, कोई उसका सेक्रेटरी रहता है, उसके नीचे रहता है। तो इस टाइप से हायरार्की जो एक ऊपर पद है उसके नीचे सारी चीज़ें हैं, तो उस टाइप में हम हायरार्की चार्ट का प्रयोग करेंगे। इसमें भी सिंपल सा है, कोई हायरार्की चार्ट ले लो आप और ऊपर में लिख दो, जैसे मैंने यहाँ पे पीएम लिख दिया, पीएम के बाद अपना क्या है, फाइनेंस मिनिस्टर हो गया, फिर डिफेंस मिनिस्टर हो गया।
मान लो, और क्या बहुत सारे मिनिस्ट्री होते हैं, जैसे रेलवे मंत्री हो गया, रेलवे मिनिस्टर हो गया, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हो गया। तो इस टाइप से हायरार्की चार्ट आप बना सकते हैं और एडिट करने का प्रोसेस सेम है। इसमें लेआउट चेंज होता है, इसमें कलर चेंज होता है और इसमें स्टाइल चेंज होता है, जो ग्लो करना है या कैसे रखना है, ठीक है। तो आई होप आपको जो स्मार्ट आर्ट का कंसेप्ट है, क्यों यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। बाकी ये चीज़ें सिमिलर है जैसे मैंने ऊपर बताया है। तो हम आगे की ओर चलते हैं, जो है हमारे चार्ट्स। ये थोड़ा इम्पॉर्टेंट है और इसको लोग करने से डरते रहते हैं, जो ये चार्ट कैसे करेंगे, होगा मेरे से नहीं होगा, तो बताते हैं कैसे करें। चार्ट पहले जानते हैं होता क्या है, चार्ट समझते हैं पहले होता क्या है, फिर उसको ये करना पढ़ना ज़्यादा आसान होगा। जैसे चार्ट क्या होता है, मान लो मान लो एक कंपनी है, एक दुकान है, सपोज एक दुकान है जो जनवरी से लेके दिसंबर तक, मान लो मई तक ही लेता हूँ मैं, छः महीने तक, जनवरी हो गया, फरवरी हो गया, मार्च हो गया, अप्रैल हो गया, मई हो गया, जून हो गया, ठीक। जनवरी में उसने 2000 का सेल किया, फरवरी में 2500 का सेल किया, मार्च में 1000 का सेल किया, अप्रैल में 2000 का सेल किया, ऐसे ही 3000 का सेल किया, 2500 का सेल किया। अब ये ऐसा टेक्स्ट में लिखा हो मानो 10 वर्षों का या एक ही वर्ष का, और आपको ऐसे ढूंढना पड़े जो सबसे ज़्यादा सेल किस महीने में होता है, उस महीने का अगर आपको विजुअलाइजेशन देता। इसी चीज़ों को अगर आप ऐसे चार्ट में दिखा दोगे, ऐसे मानो यहाँ पे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल हो, और ये ऐसा सेल मान लो सबसे ज़्यादा सेल दिसंबर में है तो दिसंबर यहाँ आ गया, तो इसमें चार्ट में देखना ज़्यादा आसान रहता है और समझना ज़्यादा आसान रहता है। एक नज़र में आप देख के बता दोगे जो कौन से महीना में ज़्यादा सेल हुआ। लेकिन यहाँ पे क्या है, पूरा डेटा देखने के बाद आपको डिसाइड करना पड़ेगा हाँ इस महीने में ज़्यादा सेल हुआ, या इस टाइप के कोई भी डेटा, मैंने एग्जाम्पल सॉल्व कर लिया, इस टाइप के कोई भी डेटा अगर ग्राफ के फॉर्म में होते हैं तो आपको चार्ट के फॉर्म में या ग्राफ के फॉर्म में होते हैं तो वो समझना ईजी होता है। इसीलिए हम वो लोग वो चीज़ लगाते हैं और वो अच्छा दिखता है हमारे रिपोर्ट में। तो चलिए हम उसका यूज़ करके आपको दिखाते हैं कैसे वो चलता है। चार्ट में गया, चार्ट में भी अलग-अलग टाइप के चार्ट होते हैं, जैसे कॉलम चार्ट होते हैं। जैसे कॉलम चार्ट कंपैरिजन पे चलता है, जैसे अगर कोई दो लोग हैं उनका परफॉर्मेंस कंपेयर करना हो तो कंपैरिजन पे चलता है। लाइन चार्ट है, इसमें जो अभी मैंने एग्जांपल दिया वो लाइन चार्ट का बेहतरीन एग्जांपल था, उस टाइप से चलता है। पाई चार्ट परसेंटेज पे चलता है, जैसे हमारे वायुमंडल में क्या है, नाइट्रोजन कितना परसेंट है, ऑक्सीजन कितना परसेंट है। जहाँ पे एक टोटल यूनिट हंड्रेड परसेंट हो, उसमें लोग बटे हो, वहाँ पे हम पाई चार्ट का प्रयोग करते हैं। जैसे पूरा यूनिट एक रुपया में कितना भाग किसके पास है, अगर वैसा सिचुएशन हो तो हम पाई चार्ट का इस्तेमाल करते हैं। सेम बार चार्ट का उसी टाइप से इस्तेमाल करते हैं जैसे कॉलम चार्ट का है। एरिया चार्ट का भी उसी टाइप से इस्तेमाल करते हैं जैसा लाइन चार्ट का करते हैं। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कॉलम चार्ट, लाइन चार्ट और पाई चार्ट, क्योंकि ये तीनों इंपॉर्टेंट है और आपको यही तीनों देखने को मिलता है अमूमन सभी जगह पे। तो कॉलम चार्ट में जाते हैं, कॉलम चार्ट पे यहाँ जाएंगे, कॉलम को सेलेक्ट करेंगे और ओके क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओके करोगे तो एक एक्सेल का विंडो खुल जाएगा। हाँ, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो होता है ना वो खुल जाएगा। अभी एक्सेल आपने पढ़ा नहीं है तो डरना नहीं है, अभी एक्सेल में कुछ नहीं करना है, बस ये विंडो खुलेगा, उसमें एंट्री करना है और ये अपने आप चेंज होगा। जैसे मैं यहाँ पे दे देता हूँ हमारा ये कोई, मैं ये दो चीज़ को डिलीट करता हूँ, अभी तीन चीज़ें दी गई है मेरे पास, अब दो चीज़ें आ गई। मैं इसका नाम दे देता हूँ शॉप वन। मेरे पास एक शॉप है जिसका ये जनवरी है, ये फरवरी है, और इसको मैं बढ़ा के आ देता हूँ, ठीक है। ये अलग-अलग मंथ का सेल है। मैं ये कर देता हूँ, मेरा सेल हुआ दो हज़ार रुपये, पच्चीस सौ, चार हज़ार, हज़ार रुपये, पंद्रह सौ, पैंतालीस। अब देखो इसमें मैंने ये किया, हमारा ये चार्ट बन के तैयार हो गया और इसे मैं बंद कर देता हूँ। इसको यहाँ से क्रॉस कर देना है, रेड क्रॉस पे क्लिक करना है, ये बंद कर देना। बंद भी कर देंगे तो यहाँ ये बदलेगा नहीं, ठीक है। एक्सेल का काम उतना ही था, बस एडिट करना। अब इसमें भी सेम है, लेआउट ये है और चार्ट का कलर और ग्लो आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। अब देखो ये शॉप मेरा है जो किस महीने में सबसे ज़्यादा सेल हुआ है मुझे देखना हो तो एक नज़र में मैं देख के बता सकता हूँ जून में मेरा सेल हुआ है और पैंतालीस सौ का सेल हुआ है। सबसे कम मैं कहना चाहूँ तो डायरेक्ट मैं देख के बता सकता हूँ जो एक हज़ार का सेल मेरा अप्रैल में हुआ है। तो इस टाइप से अगर चार्ट आप लगाते हैं और अलग-अलग टाइप के चार्ट आप यूज़ कर सकते हैं, कंपैरिजन के चार्ट यूज़ कर सकते हैं, तो आपका जो रिपोर्ट है वो बहुत अच्छा दिखता है, इफ़ेक्टिव होता है और लोग उसको पसंद करते हैं। आपका बॉस होगा या आप अपने कंपनी के लिए खुद चार्ट बना रहे हैं किसी क्लाइंट को दिखाने के लिए, तो वो इम्प्रेस होता है, इसीलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। बाकी अगला चार्ट हमारा जो है लाइन चार्ट, उसको हम जानते हैं कैसे वो बनता है।
इंसर्ट में जाएंगे, चार्ट में जाएंगे, लाइन चार्ट में जाएंगे। अब देखो लाइन में भी अलग-अलग टाइप के लाइन है, जैसे ये प्लेन लाइन है, ये ऐसा लाइन है, मतलब अलग-अलग टाइप के लाइन है, आप जैसा लेना चाहो। बाय डिफ़ॉल्ट ये है, मैं यही ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं वो सिलेक्ट करूँगा फिर से एक्सेल खुलेगा। अब इसमें चेंजेस क्या होता है, जो वो ब्लॉक के फॉर्म में था ना, अब ये लाइन के फॉर्म में आ जाएगा, उससे ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं। जैसे यहाँ पे अभी तीन है, मैं एक करता हूँ ताकि आपको समझ में अच्छे से आए, ठीक है। इसको भी मैं कर देता हूँ शॉप वन और इसको मैं कर देता हूँ जनवरी, फरवरी, मार्च। मैं इसमें कर देता हूँ 200 का सेल, मैं ढाई सौ, ढाई सौ करता हूँ, मैं 300 करता हूँ और इसमें मैं 350 करता हूँ, इसमें मैं 200 करता हूँ और इसमें मैं 250 करता हूँ। अब देखो ये हमारा चार्ट बन के तैयार हो गया। ये दोनों मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि वहाँ से भी हट जाए, ठीक है। अब ये इसे मैं एक्सेल को बंद कर दूंगा जो खुला है। अब देखो एक मेरा शॉप है जो जनवरी में 200 का सेल किया है और जून में किया है 250 का सेल, लेकिन सबसे ज़्यादा सेल किस मंथ में किया है, तो ये यहाँ पे हर हाईएस्ट पॉइंट है 350 का सेल अप्रैल में। तो मैं एक बार में देख के बता सकता हूँ जो हमारा ये सेल इस मंथ में इतना हुआ है। तो इस टाइप से आप बना सकते हैं चार्ट को और अलग-अलग तरीके से इसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और इसमें मैं बताता हूँ आपको, जैसे कंपेरिजन वाले चीज़ें जो एक साथ दो तीन जो आपने देखा होगा वो कैसे बनेगा और वो उसका क्या मतलब है। जैसे मैं फिर से लाइन चार्ट ले रहा हूँ, ओपन हो गया, मैं इसको कर देता हूँ जनवरी, फरवरी, ठीक है। इसको मैं शॉप वन करता हूँ, इसको मैं शॉप टू करता हूँ, इसको मैं शॉप थ्री करता हूँ, ठीक है। का जनवरी में मेरे शॉप वन से दो सौ रुपया आया, शॉप टू से डेढ़ सौ रुपया आया और शॉप थ्री से तीन सौ आया, ठीक है। फरवरी में यही चीज़ मेरा चार सौ हो गया शॉप वन से, शॉप टू से हो गया पाँच सौ और शॉप थ्री से सौ रुपया। ऐसे ही मैं चेंज कर दूंगा, सौ रुपया, पाँच सौ, चार सौ, तीन सौ। रैंडमली मैं कुछ भी भर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए।
दो सौ, तीन सौ, इसको सौ सौ ही मैं कर देता हूँ सब। अब देखो, अब समझना कैसे है चार्ट को, कैसे समझेंगे, ठीक है। मैं इसको बंद कर देता हूँ। ऐसे वो डेटा, तीन शॉप का डेटा समझने में बहुत दिक्कत होती। अब मुझे समझना है जनवरी में ये रेड कलर का जो लाइन है ये किस शॉप को डिनोट करता है, तो शॉप टू, दूसरा सौ दूसरा नंबर का जो मेरा दुकान है वो कितना सेल कर रहा है, वो लाल कलर का लाइन है। ये जो ब्लू कलर शॉप वन लिखा हुआ है ये पहली शॉप का है, और ये जो ग्रीन टाइप का है वो शॉप थ्री है। अब मैं ये भी पता कर सकता हूँ इसमें जो जनवरी में मेरा तीनों दुकान में से कौन दुकान सबसे ज़्यादा अच्छा सेल किया था, तो ये किया था शॉप थ्री, यहाँ दिख रहा है। अब मैं देखना चाहता हूँ अप्रैल मंथ में मेरा कौन सा शॉप सबसे अच्छा परफॉर्म किया है, तो यहाँ पे देखो शॉप वन जो सबसे अच्छा परफॉर्म किया है। तो देखो बहुत सारे कॉम्प्लेक्स चीज़ों को हम ग्राफ में इजीली बता सकते हैं, समझा सकते हैं, और सामने वाला कुछ समय नहीं लगेगा इस चीज़ों को देखने के लिए। अब मानो इसी चीज़ों को लिखा हुआ अगर पढ़ना पड़ता, टेक्स्ट में पढ़ना पड़ता, तो पहले शॉप वन, टू और थ्री का पूरा डेटा दिमाग में रखना पड़ता और फिर जाके उसको चेक करना पड़ता जो किस में ज़्यादा है किसमें कम है। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक विजुअलाइजेशन से हम सारी चीज़ें देख सकते हैं, इसलिए चार्ट का प्रयोग हम करते हैं। ठीक है, आई होप आपको चार्ट का समझ में आ गया होगा, कॉलम चार्ट, लाइन चार्ट। अब पाई चार्ट की बात कर लेता हूँ। पाई चार्ट में क्या होता है, जैसे मैंने बताया कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट में से कितना है, पाई चार्ट में सेलेक्ट करता हूँ। जैसे ही मैं करूँगा फिर से एक्सेल ओपन होगा, क्योंकि सिंपल सा है। अब देखो इसमें अलग-अलग बना हुआ है, first quarter, second quarter, third quarter और फोर्थ क्वार्टर, चार क्वार्टर इसमें बने हुए हैं। मैं इसको और भी चाहूँ तो बढ़ा सकता हूँ, फिफ्थ क्वार्टर भी कर सकता हूँ, फिफ्थ क्वार्टर, तो यहाँ पे पाँच पाँच भागों में ये बढ़ जाएगा। ठीक है, अब मैं फर्स्ट क्वार्टर, लेकिन मुझे हमेशा ध्यान रखना है जो इसका टोटल सम हंड्रेड ही हो, हंड्रेड से हम ज़्यादा नहीं कर सकते। तो जैसे मैं इसको करता हूँ मानो दस, इसको करता हूँ बीस, बीस और दस तीस हुआ, इसको करता हूँ तीस, तीस तीस साठ हुआ, इसको करता हूँ बीस और इसको करता हूँ बीस, हंड्रेड परसेंट हो गया हमारा। अब इसको मैं कट कर देता हूँ। देखो फर्स्ट क्वार्टर में कोई चीज़ है जो रेड कलर से है, यहाँ पे हम वो भी लिख सकते हैं, आइटम का नाम भी लिख सकते हैं जो इतना भागों में है, सेकंड वाला, थर्ड वाला सबसे अधिक है। तो इस टाइप से पाई चार्ट जो आप बनाते हो, जो कोई भी चीज़ दिखाते हो जो इसमें इतना है, इसमें इतना है, जैसे हम वायुमंडल में दिखाते हैं ना, जो हमारे पास अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन इतना परसेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड इतना परसेंट है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से भी बना सकते हो ईजीली।
ठीक है। तो आई होप आपको ये चार्ट अच्छे से समझ में आया होगा। एग्जाम्स में भी क्वेश्चन इससे आते हैं, साथ ही आपको रियल लाइफ में कहीं भी जाओ इसका ज़रूरत पड़ता है। अब एक ये है स्क्रीनशॉट। ये क्या है? स्क्रीनशॉट तो हम नॉर्मली भी ले सकते हैं, तो यहाँ पे क्यों स्क्रीनशॉट दिया है? यहाँ पे इसलिए दिया है, आप जैसे ही स्क्रीनशॉट लोगे डायरेक्ट वो स्क्रीनशॉट का जो फोटो है यहाँ word फाइल आप बना रहे होगे वहाँ पे आ जाएगा। तो जैसे ये कब ज़रूरत पड़ता है, जैसे आप कोई फाइल बना रहे हो या कोई रिपोर्ट बना रहे हो और उसमें क्या होता है आपको गूगल से कोई फ़ोटो लेना है। जैसे मैं गूगल खोलता हूँ, अभी गूगल क्रोम खोलता हूँ और मैं डालता हूँ, मैं डालता हूँ कंप्यूटर, कंप्यूटर, कंप्यूटर लिख के मैंने सर्च किया और इमेज पे जाता हूँ। मुझे कंप्यूटर के फ़ोटोज़ word फाइल में लाने हैं, तो मैं अब क्या करूँगा, मैं आ जाऊँगा अपने word, आपको मैं स्क्रीनशॉट पे क्लिक करूँगा। स्क्रीनशॉट पे क्लिक करने के बाद स्क्रीन क्लिपिंग यहाँ पे दिख रहा है। जैसे ही ये आप क्लिक करोगे तो जो विंडो आपका खुला हुआ है word के अलावा उस पर वो स्विच हो जाएगा। जैसे मेरे पास अभी कंप्यूटर में word फाइल खुला हुआ है और ये क्रोम खुला हुआ है, तो अब मैं यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट क्रॉप कर लूँगा यहाँ से और लेके जाता हूँ। देखो ऑटोमेटिक ये यहाँ पे आ गया। तो इसका काम हम स्क्रीनशॉट से करते हैं। और ये कहाँ पे यूज़फुल है, हर जगह यूज़फुल है। जहाँ भी आपको फ़ोटो वोटो लेके आना है या कोई टेक्स्ट ही लगाना है तो आप यहाँ से लगा सकते हो। तो आज के वीडियो लेक्चर में हमने illustration command को पूरा कवर किया है word में। तो thank you so much for watching this video. ऐसे ही जुड़े रहे हमारे साथ और सारे कमांड हम अच्छे से सीखेंगे, सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और exam point of view. Thank you.